हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। SSC CGL 2019 TIER -2 का Admit Card Status Out हो चुका है। अभी सिर्फ ईस्टर्न रीजन का आउट हुआ है, बाकी रीजन्स का बाकी है। मोस्ट प्रोबेबली शाम तक या कल तक सभी रीजन्स का आ जाएगा। TELEGRAM CHANNEL पे लिंक्स डाल के मैं आपको बता दूंगा, वहाँ से आपको आते ही आइडिया मिल जाएगा कि हाँ अब चेक करना है। Admit Card Status कैसे चेक करना है एक बार देख लो। जैसे ईस्टर्न रीजन का आया है, अगर आप वेस्ट बंगाल, सिक्किम, ओडिशा, झारखंड, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड से बिलोंग करते हो तो आप अपना Admit Card Status चेक करो। ऑफिशियल वेबसाइट पर जाओगे ना ईस्टर्न रीजन की, तो पहले लिंक पे आप क्लिक करोगे, उसमें कुछ इस तरह की विंडो खुलेगी। आपको अपना रजिस्ट्रेशन आईडी, अपना नाम और डेट ऑफ बर्थ वगैरह डाल के चेक करना है। इसमें आपको तीन चार चीज़ें पता चल जाएंगी। अगर आप जैसे आपका एग्ज़ाम किस डेट को होगा, डेट मिल जाएगी आपको, सिटी मिल जाएगी कि कौन सी सिटी में आपका एग्ज़ाम है, तो उस हिसाब से आप अपनी बुकिंग वगैरह कर, करवा पाओगे। अभी आपको सेंटर नहीं पता चलेगा कि आपका सेंटर कहाँ पे पड़ा है, लेकिन एग्जाम डेट और सिटी यहाँ से आपको इसका आइडिया लग जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे paper one, paper two, paper three, paper four, जिसके जो जो पेपर्स हैं उसका सारा आइडिया लग जाएगा। यहाँ पे टीयर थ्री का इन्होंने शायद साथ में अभी नहीं दिया है, ठीक है, तो टीयर थ्री का भी साथ में दे देते तो मेरे ख्याल से ज़्यादा अच्छा रहता। देखते हैं अब टीयर थ्री में हो सकता है सिटी में कोई चेंजेस हो, तो थोड़े बहुत दिनों में टीयर थ्री का भी स्टेटस आउट हो जाएगा, आप वहाँ से चेक कर पाओगे। तो यही अपडेट था। बाकी जिन जिन रीजन का आता रहेगा मैं TELEGRAM CHANNEL पर डाल दूंगा, तो TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर लेना। बाकी mts एस्पिरेंट्स थोड़े से खफा हैं मुझसे कि मैंने उनका रिजल्ट बहुत अच्छे से एक्सप्लेन नहीं किया। देखो इसके पीछे रीज़न था कि जब आपका रिजल्ट आया, एक्चुअली मैं दिल्ली से ऋषिकेश जा रहा था उस टाइम पे, तो कार में था, तो कार में ही मैंने अपडेट दिया रिजल्ट आते ही वीडियो बना के और टेलीग्राम पे बताया आप लोगों को, लेकिन डिटेल में मैं एक्सप्लेन नहीं कर पाया। और अभी मैं कल ही आया हूँ तो अभी टाइम नहीं मिला मुझे ज़्यादा। तो जैसे ही मौका मिलेगा हम देखते हैं कि mts के लिए हम क्या कर सकते हैं। और वेटिंग लिस्ट का हमेशा से मैंने पहले भी कहा है कि mts में तो वेटिंग लिस्ट होनी ही चाहिए, तो इसका सजेशन आप दे सकते हो कि किस तरह से हम ssc को बोलें वेटिंग लिस्ट के लिए। आप अपने सजेशंस Telegram कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताओ। बाकी कुछ ना कुछ ज़रूर करेंगे हम। और मैं सभी SSC CGL chsl aspirant से रिक्वेस्ट करता हूँ जो पहले सिलेक्शन ले चुके हैं वो mts के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में नहीं जाएं। अगर आपको जॉब नहीं करनी है mts के थ्रू तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पे जाके आप एक कैंडिडेट जिसका सिलेक्शन हो सकता है उसकी सीट यहाँ पे ख़राब करोगे। तो रिक्वेस्ट करता हूँ दिल से कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पे मत जाना, ठीक है, cgl या chsl selected candidates mts के, राइट। और mts की जो कट ऑफ बताना थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स भी है क्योंकि वहाँ पे अलग अलग रीजन के अलग अलग कट ऑफ्स आती हैं, तो उसे एनालाइज करने में मुझे टाइम लगेगा। जो भी होगा मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, ठीक। बस यही है आप लोगों से कि कुछ ना कुछ होना चाहिए mts में, अगर हो पाए तो बहुत अच्छी चीज़ है। स्टार्टिंग से हम इस चीज़ के लिए लगे हुए हैं कि वेटिंग लिस्ट सभी ssc exams में आनी चाहिए, कम से कम mts में तो कुछ ना कुछ ऐसा होना चाहिए।
और काफ़ी लोग मुझसे बार बार ये भी कह रहे हैं कि सर ऐसा कर दो कि cgl का रिजल्ट पहले आ जाए, chsl का रिजल्ट पहले आ जाए और उसके बाद फाइनल जो mts का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो उसके बाद हो। मतलब अगर हम ऐसा सोच के चलेंगे तो मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा डिले हो जाएगा, ठीक है। We can't request things like this, ठीक। तो काफ़ी लोग जिनके अच्छे नंबर है वो यहाँ पे पेशेंट नहीं रहेंगे, ठीक है, क्योंकि उनका वैसे ही ऑलरेडी mts का रिजल्ट इतने डिले आया, एक साल बाद tier 2 का रिजल्ट आया जो कि क्वालिफाइंग होता है, और उसके बाद भी हम इस तरह की रिक्वेस्ट करें तो उन लोगों को और ज़्यादा वेट करना पड़ेगा। तो देयर आर मैनी थिंग्स, हम कुछ भी ऐसा नहीं कर सकते कि एकदम कि ये कह दें कि cgl का फाइनल रिजल्ट आए उसके बाद ही, या chsl का फाइनल रिजल्ट आए उसके बाद ही mts का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराओ। ये एक जेन्युइन रिक्वेस्ट मेरे हिसाब से नहीं है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा वेट हो जाएगा, पता नहीं कितने देर बाद उनका रिजल्ट आएगा। बाकी जो मेन चीज़ है वो है वेटिंग लिस्ट, कि वेटिंग लिस्ट होनी चाहिए। अगर mts के अंदर वेटिंग लिस्ट आ जाती है तो ये इशू काफ़ी हद तक रिजॉल्व हो जाएगा और फ्यूचर एस्पिरेंट्स को भी उसका फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। जो SSC CHSL 2020 एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए भी है कि छः, शायद 6 नवंबर से ये आपका नोटिस निकलना था तो नोटिस आने वाला है। आप एग्जाम डेट्स आपको ऑलरेडी पता है, तो अपनी तैयारी में आप अभी से लग सकते हो। और बाकी कुछ नया होता है तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। mts का देखते हैं एक बार, अच्छे से एनालाइज करूंगा मैं रिजल्ट को, अगर कुछ लगा मुझे कि ये कट ऑफ जा सकती है फाइनल तो उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है बताना। बाकी 2-3 नंबर का गैप मैक्सिमम रहेगा, उससे ज़्यादा क्या ही बदलाव आएंगे उसके अंदर। फिर भी जो भी होगा मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। सो, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, आपसे ही विदा लेता हूँ। जल्दी मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and जय हिंद, all the best SSC CGL tier 2 and tier 3 aspirants.